नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ बहुत ही इंटरेस्टिंग वाली रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ और वो है साबूदाना की थालीपीठ। आपने साबूदाना के वड़े खाए होंगे, खीर, काफ़ी सारी चीज़ें खाई होंगी, पर ये थालीपीठ बहुत ही मज़ेदार लगती है। इसे आप दही के साथ, चटनी के साथ खा सकते हो। जब आपका व्रत है तब भी आप इसे बनाकर खा सकते हैं और ऐसे भी आप इसे खा सकते हैं जब आपको कुछ अच्छा मज़ेदार खाना है तो। बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएगी और अभी नवरात्रि भी आने वाले हैं तो आप इस बार व्रत जब भी रखें तो ये थालीपीठ ज़रूर बनाएं। तो उसके लिए आपको साबूदाना लेना है। तो यहाँ पर मैंने एक कप टोटल साबूदाना लिए है। इसे हमें दो से तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद इसके अंदर पानी डालकर इसे आप दो घंटे तक रखें, या अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप इसे पूरी रात भी भिगो कर रख सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर इसे दो घंटे ही रखा था। देख सकते हैं दो घंटे में भी कुछ अच्छे से ही हो गए हैं। आप चाहे तो पूरी रात इसे रख सकते हैं, यानी ओवरनाइट इसे आप भिगो कर रख सकते हैं, पर मैंने इसे दो घंटे ही रखा है। अच्छे से हो गए हैं। इसका जो पानी था वो थोड़ा वो मैंने निकाल लिया है और इसे एक बड़े से बर्तन में ले लिया है। उसके बाद मैंने तीन उबले हुए आलू लिए, ये बीच से कटे हुए हैं। तो देखिए मीडियम साइज़ के तीन उबले हुए आलू को छील कर मैंने अच्छे से मसल लिया है। अब ये जो मसले हुए उबले आलू है वो हम साबूदाना के अंदर डाल देंगे और इसी के साथ इसमें मैं डाल रही हूँ पीसी हुई चीनी एक चौथाई चम्मच, इसी के साथ आधी चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्ची पाउडर और आधी चम्मच अदरक की पेस्ट और व्रत में खाने वाला स्वाद अनुसार नमक। और यहाँ पर मैंने मूंगफली ली थी, उसे मैंने दरदरा कूट लिया था, ये डाल देंगे एक चम्मच जितना, और एक नींबू का रस, चार से पाँच कटी हुई हरी बारीक वाली मिर्ची और इसी के साथ थोड़े से धनिया के ताज़े वाले पत्ते। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर मिक्सर जार ले लिया है, इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक कप समा के चावल। इसे हम ढककर अच्छे से पीस लेंगे। तो मैंने इसे पीस लिया है। अब इसके अंदर हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और आटे की तरह हम जैसे आटा गूंदते हैं ना वैसे ही हमें गूंदना है। तो ये जो समा के चावल है ना ये व्रत में खाए जाते हैं। तो ये समा के चावल से क्या होगा, इसमें एक अच्छी सी बाइंडिंग आएगी। आप इसकी जगह पर सिंघाड़े का आटा भी डाल सकते हैं, वो भी व्रत में खाया जाता है, और कुट्टू का आटा भी डाल सकते हैं। तीनों ही आप बाइंडिंग के रूप में व्रत में जब बनाएं तो ये डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर समा के चावल को अच्छे से पीस कर एक बार डाल दिया और थोड़ा जो बचा हुआ वो भी मैंने डालकर अच्छे से गूंद लिया। थोड़ा-थोड़ा करके आपको डालना है। तो देखिए आटे की तरह तैयार हो गया है। अब ये जो थाली पीठ है ना वो तवे पर बनती है, तो मैंने तवा गरम करने रख दिया है और यहाँ पर मैंने एक साफ़ कॉटन का कपड़ा ले लिया है और ये थोड़ा सा मैंने पानी ले लिया है, ये मटके का ही पानी है। अब क्या करना है, ये पानी से है ना हमें जो ये कपड़ा है ना वो थोड़ा बीच से गीला कर लेना है।
और हमारा जो ये आटा है, इसमें से मीडियम साइज़ की लोई लेनी है, इसे दोनों हाथ के बीच में इस तरह से कर कर अपने हाथों पर थोड़ा सा पानी लगाना है और ये कपड़े पर रखते हुए इसे हम थोड़ा थोड़ा पानी लेंगे हाथों में और इसे फैलाते जाएँगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे फैला लिया है। अब हम ये जो पानी है ना, उससे हम एक उंगली में थोड़ा सा पानी लगा लेंगे और बीच में देखिए इस तरह से कर लेंगे। तो थाली पीठ इस तरह से बनाई जाती है। हमारा तवा अच्छा गर्म हो गया, कपड़े के सहायता से उठाते हुए हम ये डाल देंगे। बहुत ही आसानी से निकल जाएगा, बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। और इसे हमें ऐसे ही पकने देना है जब तक ये पक रहा है। हम दूसरा भी बना लेंगे कपड़े पर हल्का सा पानी लगाकर। अपने हाथों पर पानी लगाते जाना है और इसे फैलाते जाना है। इसे कोई बेलन वेलन से नहीं बेला जाता है। और जब आपको इसमें ये बीच में करना हो ना तो आपको पानी में अपनी उंगली को डुबोना है, उसके बाद करना है। देखिए, एक साइड से ये सिक गया, उसके बाद ही हमें पलटना है और धीमी आंच कर लेनी है। जब तक ये एक साइड से पक रहा था, तब हमारी आंच तेज़ थी। अब इसे मैंने पलट लिया है तो आँच मध्यम कर ली है और तेल लगा लिया अच्छे से। अब इसे हम पलटेंगे और इसे अच्छे से एकदम सेक लेंगे अच्छे से दोनों साइड तेल लगाकर। तो यहाँ पर जब आप ये तवे पर डालें ना तो एक से आधी मिनट तक इसे ना छुएँ, इसे अच्छे से पकने दे। जो साबूदाना का मॉइस्चर है, आलू का है, वो एकदम अच्छे से पक जाए, उसके बाद ही आप इसे पलटें। देखिए अच्छे से मैंने इसे सेक लिया और हमारी जो थाली पीठ है वो तैयार है, इसे मैंने निकाल लिया है। इसी तरह से ये कपड़े की सहायता से दूसरी भी उठाएँगे और ये डाल देंगे। देख सकते हैं एक से आधी मिनट तक नहीं छूना है, फिर इसके बाद इस तरह से पलटते हुए तेल लगाकर अच्छे से आपको इसे सेक लेना है। बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बार बार आप अपने आप ही बनाएंगे। और आपने देखा ही बहुत ही आसान है, सिर्फ आपको ध्यान रखना है कि जब आप इसे कपड़े से तवे पर डालते हैं तो इसे छुए ना, थोड़ी सी सिक जाए उसके बाद ही इसे छुए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैं सारी डालती जा रही हूँ और बहुत ही आसानी से निकल जाती है। और देखिए कपड़े से कितनी आसानी से निकल रही है और मज़ा भी आता है इसे बनाने में। आप इसे दही के साथ तो खा ही सकते हैं या फिर अपनी जो व्रत में खाने वाली चटनी होती है ना उसके साथ भी खाएं, बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो आप इस रेसिपी को व्रत में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आप बिना व्रत भी इसे खा सकते हैं, इतनी ये स्वादिष्ट लगती है। तो इसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ। Thank you for watching.